Hello friends, welcome back to my channel. तो चलिए देखते हैं सोमवार को मतलब नाइन्थ अगस्त मार्केट में कैसा हलचल रह सकता है, निफ्टी में कैसा मूवमेंट रहेगा, बैंक निफ्टी में कैसा हलचल रह सकता है, ग्लोबल मार्केट का सिनेरियो कैसा है, जो लोग पोजीशन ले रखे हैं ओवरनाइट उन लोग क्या कर सकते हैं, इन सभी के बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे और ऑप्शन चेन को भी एनालाइज करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले जो लोग मेरा चैनल में नया है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल में रोज आप लोगों को ट्रेडिंग के रिलेटेड वीडियोस मिलता रहेगा। हर तरह का टॉपिक में मैं वीडियो छोड़ता रहता हूँ और live trading का वीडियो भी मैं छोड़ता रहता हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुक्रवार को दाव 0.41% ऊपर बंद हुआ है, एस एन पी 0.17% ऊपर बंद हुआ है, लेकिन नैस्डैक थोड़ा नीचे कमज़ोर बंद हुआ है, 0.48% नीचे बंद हुआ है। बाकी यूरोपियन मार्केट पॉजिटिव में ही बंद हुआ था, एशियन मार्केट भी कमज़ोर बंद हुआ था। एस जी एक्स निफ्टी सोलह हज़ार दो सौ इक्यावन में बंद हुआ था, लेकिन हमारा जो निफ्टी का क्लोजिंग है उससे ऊपर ही बंद हुआ था। जापान पॉजिटिव में बंद हुआ है, हैंगसेंग माइनस में है, 0.10% नीचे बंद हुआ है। ताइवान भी नीचे बंद हुआ है, 0.44% नीचे। जाकार्ता भी नीचे बंद हुआ है, शंघाई भी नीचे बंद हुआ है। कमोडिटी में देखते हैं गोल्ड 952 पॉइंट नीचे बंद हुआ है, गोल्ड सिल्वर भी 2000 पॉइंट नीचे बंद हुआ है, क्रूड ऑयल 25 रुपया नीचे बंद हुआ है। तो अभी हम लोग ऑप्शन चेन के ऊपर आ गए हैं निफ्टी के। निफ्टी शुक्रवार को सोलह हज़ार दो सौ अट्ठावन में बंद हुआ था। सोलह हज़ार दो सौ पचास में उनतीस हज़ार का कॉन्ट्रैक्ट है, सोलह हज़ार तीन सौ में एक लाख तीन हज़ार का कॉन्ट्रैक्ट है और न्यूली फोर्टी एट थाउजेंड का कॉन्ट्रैक्ट ऐड हुआ है। सोलह हज़ार तीन सौ पचास में सैंतीस हज़ार का कॉन्ट्रैक्ट है और न्यूली ट्वेंटी थ्री थाउजेंड का ऐड हुआ है। और सोलह हज़ार चार सौ में सेवेंटी वन थाउजेंड का कॉन्ट्रैक्ट है और थर्टी नाइन लगभग फोर्टी थाउजेंड का कॉन्ट्रैक्ट न्यूली ऐड हुआ है। तो सोलह हज़ार तीन सौ में बहुत अच्छा खासा कॉल राइटिंग हुआ है और सोलह हज़ार चार सौ में भी अच्छा खासा कॉल राइटिंग हुआ है और उसके बाद सोलह हज़ार पाँच सौ में भी कॉल राइटिंग हुआ है। तो सबसे पहला रेजिस्टेंस जो बन के आएगा निफ्टी के लिए सोलह हज़ार सोलह हज़ार तीन सौ का रहेगा। सोलह हज़ार तीन सौ में अभी बहुत अच्छा खासा रेजिस्टेंस बन गया, क्योंकि सोलह हज़ार तीन सौ में एक लाख और न्यूली एडेड लगभग डेढ़ लाख टोटल मिला के डेढ़ लाख का कॉन्ट्रैक्ट अभी है, है। मतलब आप लोग देख सकते हो कितना अच्छा खासा कॉल राइटिंग हुआ है सोलह हज़ार तीन सौ में। तो सोलह हज़ार तीन सौ को ब्रेक करना अभी इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि सोलह हज़ार तीन सौ में बहुत अच्छा खासा कॉल राइटिंग हुआ है। सोलह हज़ार तीन सौ अगर क्रॉस कर सकता है तो सोलह हज़ार तीन सौ पचास भी आराम से क्रॉस कर लेगा। उसके बाद सोलह हज़ार चार सौ में हम लोगों को थोड़ा रेजिस्टेंस दिखाई देगा। तो चलिए पुट की तरफ देख लेते हैं। पुट की तरफ सोलह हज़ार दो सौ पचास में छत्तीस हज़ार का कॉन्ट्रैक्ट है और सत्रह हज़ार का न्यूली एडेड है और सोलह हज़ार दो सौ में अस्सी हज़ार का कॉन्ट्रैक्ट है और इकतीस हज़ार का न्यूली ऐड हुआ है, जो कि हमारा कॉल की तरफ से थोड़ा कम है। तो और सोलह हज़ार डेढ़ सौ में इक्कीस हज़ार का कॉन्ट्रैक्ट है, सोलह हज़ार एक सौ में फोर्टी एट थाउजेंड का है और सोलह हज़ार में सिक्सटी एट थाउजेंड का है। तो सबसे पहला सपोर्ट जो निकल के आ रहा है वो है सोलह हज़ार दो सौ। तो सोलह हज़ार दो सौ में अस्सी हज़ार का कॉन्ट्रैक्ट है।
उसमें, और न्यूली एडेड लगभग थर्टी वन थाउजेंड है। तो पहला जो सपोर्ट मिलेगा निफ्टी को वो सोलह हज़ार दो सौ है, उसके नीचे तो इतना अच्छा खासा कहीं सपोर्ट है नहीं, उसके नीचे एकदम सोलह हज़ार एक सौ में सपोर्ट मिलेगा। तो निफ्टी ऑप्शन चेन में थोड़ा कमजोर दिख रहा है। तो अभी हम लोग आ गए हैं बैंक निफ्टी के ऑप्शन चेन के ऊपर। बैंक निफ्टी पैंतीस हज़ार आठ सौ में बंद हुआ था शुक्रवार को। पैंतीस हज़ार आठ सौ में तो ज़्यादा कॉन्ट्रैक्ट है नहीं, अठारह हज़ार का कॉन्ट्रैक्ट है। पैंतीस हज़ार नौ सौ में बहुत कम कॉन्ट्रैक्ट है। छत्तीस हज़ार में एट थाउजेंड लगभग फाइव हंड्रेड का और न्यूली एडेड ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का कॉन्ट्रैक्ट है। उसके ऊपर छत्तीस हज़ार एक सौ में तो अठारह हज़ार, छत्तीस हज़ार दो सौ में सत्ताईस हज़ार, छत्तीस हज़ार तीन सौ में तेरह हज़ार, छत्तीस हज़ार पाँच सौ में फोर्टी थ्री थाउजेंड का कॉन्ट्रैक्ट है। और बैंक निफ्टी में इतना अच्छा खासा कॉल राइटिंग हुआ नहीं है अभी तक। छत्तीस हज़ार में रेजिस्टेंस है थोड़ा बहुत, फिफ्टी एट थाउजेंड का कॉन्ट्रैक्ट है। थर्टी सिक्स थाउजेंड में थोड़ा बहुत कॉल राइटिंग हुआ है, लेकिन उसके ऊपर इतना कहीं भी अच्छा खासा राइटिंग नहीं हुआ है। एकदम छत्तीस हज़ार पाँच सौ में आप लोगों को दिखाई देगा फोर्टी थ्री थाउजेंड का। पैंतीस आठ सौ में इक्कीस हज़ार का कॉन्ट्रैक्ट है, लेकिन उसके नीचे एकदम पैंतीस हज़ार पाँच सौ में ही हम लोग को दिखाई दे रहा है थोड़ा बहुत सपोर्ट का थर्टी सिक्स थाउजेंड का। तो पुट के तरफ भी इतना अच्छा खासा कोई राइटिंग हुआ नहीं, दोनों तरफ लगभग सेम है। पुट के तरफ थोड़ा सा कम है, कॉल में थोड़ा सा, कॉल के तरफ थोड़ा सा ज़्यादा है, लेकिन दोनों तरफ के मिला के अगर देखें तो दोनों तरफ लगभग सेम है। तो हम लोग आ गए हैं निफ्टी के डेली चार्ट के ऊपर। निफ्टी में लगभग चार दिन के बाद थोड़ा नेगेटिव क्लोजिंग दिया है। चार्ट के ऊपर सोलह हज़ार दो सौ अड़तीस का क्लोजिंग दिखा दिखाई दे रहा है, लेकिन प्रोविजनल क्लोजिंग सोलह हज़ार दो सौ पचास के ऊपर ही है। तो बहुत दिन बाद हम लोगों को निफ्टी में ब्रेकआउट मिला है। पूरा जून से जुलाई महीने तक हम लोगों को एक ही रेंज में दिखाई दे रहा था, लगभग सोलह हज़ार से पंद्रह हज़ार पाँच सौ, इसी पाँच सौ पॉइंट के अंदर पूरा एक डेढ़ दो महीना निकाल दिया था। उसके बाद हम लोग को ब्रेकआउट देखने को मिला है। तो लगभग चार दिन हम लोग को अच्छा खासा मूवमेंट दे दिया है निफ्टी। अभी निफ्टी में थोड़ा बहुत यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, हम लोगों को लग रहा है और थोड़ा एक दो दिन शायद कंसोलिडेट करे, नहीं तो सोमवार को हम लोगों को यहाँ से एक अच्छा खासा मूवमेंट भी दिख सकता है, क्योंकि एक बार में निफ्टी तो ऊपर जा नहीं सकता है, एक बार तो पुल बैक देता है, और अगर यही पुल बैक है तो यहाँ से फिर मार्केट ऊपर जा सकता है। सोलह हज़ार हम लोगों को अभी नेक्स्ट target हो जाएगा सोलह हज़ार चार सौ का। सोलह हज़ार अभी सोलह हज़ार दो सौ पचास पे क्लोजिंग दिया है। सोमवार अगर मार्केट सोलह हज़ार दो सौ पचास में ही फ्लैट में ओपन होता है तो हम लोग थोड़ा वेट करेंगे। लास्ट जो लास्ट जो निफ्टी का टॉप बनाया था सोलह हज़ार तीन सौ बत्तीस का, इस लेवल को क्रॉस करने के बाद ही हम लोग फिर से कॉल की तरफ जाएंगे, क्योंकि सोलह हज़ार तीन सौ तीस को क्रॉस करने के बाद ही हम लोग को फिर और एक अच्छा खासा मूवमेंट दिख सकता है निफ्टी में। और अगर यहाँ से मार्केट थोड़ा नीचे की तरफ आता है, सोलह हज़ार ढाई सौ के नीचे ओपन होता है और सोलह हज़ार दो सौ का लेवल अगर क्रॉस कर लेता है, तो ये जो गैप बना है सोलह हज़ार दो सौ से सोलह हज़ार एक सौ चालीस, ये लगभग पचास पॉइंट का, तो ये गैप भी फिल कर सकता है निफ्टी, सोलह हज़ार डेढ़ सौ तक भी आराम से आ सकता है। इसके बाद फिर हम लोग को पुल अप पुल बैक दिख सकता है।
तो हम लोग थोड़ा वेट करेंगे। अगर सोमवार को फ्लैट खोल के ऊपर जाता है और सोलह हज़ार तीन तीन सौ के लेवल को क्रॉस कर लेता है तब हम लोग कॉल की तरफ जाएंगे। और अगर सोलह हज़ार दो सौ के लेवल को नीचे क्रॉस करके नीचे नीचे की तरफ आता है तो हम लोग पुट की तरफ जाएंगे। हम लोग को फिर पचास लगभग पचास साठ पॉइंट का मूवमेंट दिख सकता है। और जो लोग एग्जिस्टिंग पोजीशन ले रखे हैं कॉल के तरफ, तो वो लोग थोड़ा होल्ड कर लेना, क्योंकि अभी भी टाइम है, अभी भी टाइम है बृहस्पतिवार तक। सोमवार के दिन आप लोग थोड़ा वेट कर लेना। अगर सोलह हज़ार दो सौ के लेवल को क्रॉस करता है तब आप लोग थोड़ा पोजीशन कम कर लेना, लॉट साइज थोड़ा आप लोग रिड्यूस कर सकते हो, नहीं तो आप लोगों का स्टॉप लॉस होना चाहिए सोलह हज़ार एक सौ का, ठीक है। सोलह हज़ार एक सौ क्रॉस करने के बाद आप लोगों को पक्का निकल जाना चाहिए। और जो लोग पुट के पोजीशन ले रखे हैं वो लोग भी थोड़ा होल्ड करना, क्योंकि मार्केट थोड़ा सा नीचे और भी कंसोलिडेट कर सकता है, सोलह हज़ार डेढ़ सौ डेढ़ सौ तक भी आ सकता है। तो सोलह हज़ार डेढ़ सौ को क्रॉस करके अगर सोलह हज़ार सौ तक भी आता है, फिर उसके बाद आप लोग निकल के फिर कॉल के तरफ जाना, क्योंकि इतना नीचे आएगा नहीं। फिर एक बार सोलह हज़ार क्रॉस किया है तो मार्केट अभी पॉजिटिव ही है, थोड़ा बहुत कंसोलिडेट करेगा, क्योंकि लास्ट तीन चार दिन में हम लोग को अच्छा खासा निफ्टी में मूवमेंट दे दिया है। लगभग चौंतीस हज़ार पाँच सौ से छत्तीस हज़ार दो सौ तक का हम लोग को मूवमेंट देख लिया दो तीन दिन में। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत गैप बना है पैंतीस हज़ार डेढ़ सौ से तीस हज़ार साढ़े तीन सौ तक, लेकिन अभी बैंक निफ्टी इतना नीचे आए तो नहीं रहा है, क्योंकि बैंक निफ्टी अभी स्ट्रांग है, बहुत नीचे का लेवल से सपोर्ट लेके फिर ऊपर आ रहा है। तो सोमवार को अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खुलता है तो हम लोगों को अच्छा खासा एक अप ट्रेंड का मूवमेंट दिख सकता है, क्योंकि ज़्यादातर लोग पुट के तरफ ले रखे होंगे शुक्रवार को, क्योंकि शुक्रवार को जो ऊपर के लेवल से हम लोगों को सेलिंग प्रेशर दिखाई दे रहा था, ज़्यादातर लोग पुट ले रखे होंगे। और मार्केट हमेशा ऑपोजिट ही काम करता है, आप सभी को पता है। अगर सोमवार को पैंतीस हज़ार आठ सौ को लेवल को क्रॉस करके ऊपर की तरफ निकलता है, लगभग छत्तीस हज़ार को क्रॉस कर लेता है, फिर हम लोग को और एक अच्छा खासा दो सौ ढाई सौ पॉइंट का मूवमेंट दिख सकता है। छत्तीस हज़ार चार सौ पहला हम लोगों का target हो जाएगा, छत्तीस हज़ार पाँच सौ का भी लेवल हम लोग देख सकते हैं। अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खोल के नीचे की तरफ आता है तो आप लोगों को एक अच्छा खासा नीचे की तरफ मार्केट मिल जाएगा। बैंक निफ्टी में अभी ऑप्शन चेन में भी देखें दोनों तरफ का बराबर कॉन्ट्रैक्ट है, तो बैंक निफ्टी में सोमवार को प्राइस एक्शन बने के बाद ही हम लोग ट्रेड लेंगे। अगर फ्लैट खोल के ऊपर निकलता है और छत्तीस हज़ार का लेवल को तोड़ देता है तो हम लोग कॉल की तरफ जाएंगे। और अगर फ्लैट खोल के थोड़ा नीचे आता है, छत्तीस पैंतीस हज़ार आठ सौ के नीचे निकलता है और पैंतीस हज़ार सात सौ के लेवल को क्रॉस कर लेता है, तब हम लोग पुट के तरफ जाएंगे। हम लोग को पहला target हो जाएगा पैंतीस हज़ार चार सौ का।
जो लोग पोजीशन ले रखे हैं, जो लोग पुट के तरफ ले रखे हैं वो लोग थोड़ा होल्ड कर सकते हो, क्योंकि मार्केट और थोड़ा सा कंसोलिडेट हो सकता है। पैंतीस हज़ार चार सौ का आप लोग target चार सौ तक आप लोग देख सकते हो। और अगर मार्केट फ्लैट खुल के ऊपर की तरफ निकलता है और छत्तीस हज़ार का लेवल अगर तोड़ देता है तो आप लोग पक्का निकल जाना, क्योंकि अभी बैंक निफ्टी स्ट्रांग हो गया है। बहुत जल्दी हम लोग को सैंतीस हज़ार का लेवल दिख सकता है, क्योंकि निफ्टी भी सोलह हज़ार को क्रॉस कर लिया है। जो लोग कॉल ले रखे हैं वो भी थोड़ा बहुत होल्ड कर लेना, आप लोगों के लिए एक स्टॉप लॉस हो जाएगा पैंतीस हज़ार चार सौ का, थोड़ा चार सौ पॉइंट नीचे का, बहुत नीचे की तरफ है मुझे भी मालूम है, लेकिन उससे पहले तो कुछ इतना अच्छा खासा सपोर्ट कहीं है नहीं। आप लोग और एक छोटा सा सपोर्ट देख सकते हैं पैंतीस हज़ार छः सौ का। अगर पैंतीस हज़ार छः सौ को छः सौ के लेवल को भी क्रॉस कर लेता है तब आप लोग निकल सकते हो, नहीं तो पैंतीस हज़ार चार सौ तक भी आप लोग देख सकते हो। और ऊपर का तरफ target बहुत ऊपर ही है, अगर छत्तीस हज़ार को क्रॉस करके ऊपर निकल जाता है फिर हम लोग को छत्तीस हज़ार पाँच सौ का तो पहला target हो जाएगा, फिर हम लोग का सैंतीस हज़ार का भी target दिख सकता है बहुत जल्दी। तो यही था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कर देना और जितना हो सके शेयर कर देना। आप लोग लाइक करते हो तो मुझे भी मोटिवेशन मिलता है अच्छा अच्छा वीडियो बनाने के लिए। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल पे सिलेक्ट कर लेना। Thanks for watching my videos, love you all.